लोकसभा चुनाव से पहले नरेंद्र मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल का आखिरी बजट पेश 1 फरवरी को हुआ है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने अट्ठावन मिनट में पाँच शब्दों का इस्तेमाल कर पूरा बजट पढ़ दिया। टैक्स व्यवस्था में कोई बदलाव नहीं हुआ है, फिर वो आपका इनकम टैक्स हो या फिर जीएसटी। इस वीडियो में आपको पूरे बजट का गणित समझाएँगे, नंबर्स और बड़े-बड़े आंकड़ों का मतलब भी बताएँगे। पहले ये जान लीजिए कि अंतरिम बजट 2024 कुल सैतालीस लाख छाछठ हजार करोड़ रुपए का पेश किया गया है। यानी इस साल सरकार सैतालीस लाख छाछठ हजार करोड़ रुपए खर्च करने वाली है। ये सरकार के कुल खर्चों का एक अनुमान है। सरकार ने बताया कि इस साल उनकी तीस लाख अस्सी हजार करोड़ रुपए की कमाई होने का अनुमान है और इसमें से सरकार की छब्बीस लाख दो हजार करोड़ रुपए की कमाई टैक्स से होने वाली है। साथ ही राज्यों को पूंजीगत व्यय के लिए 50 साल के ब्याज मुक्त ऋण की योजना इस वर्ष भी जारी रहेगी। इस पर इस वित्तीय वर्ष कुल 1.3 लाख करोड़ रुपए खर्च होगा। अब बताते हैं सरकार के घाटे के बारे में। सरकारी घाटे को टेक्निकल भाषा में फिस्कल डेफिसिट कहते हैं। सरकार का अनुमान है कि घाटा जीडीपी का 5.1 परसेंट रहने का अनुमान है। इसे आप ऐसे समझ सकते हैं कि अगर हमारी अर्थव्यवस्था 100 रुपए की है तो हमारा घाटा 5.1 फीसदी के हिसाब से 5 रुपए का हो गया। अब हमारी अर्थव्यवस्था तो लाख करोड़ रुपए की है, तो जाहिर है हमारा घाटा भी लाख करोड़ रुपए का ही होगा। वित्त मंत्री ने यह भी बताया कि सरकार को इस साल 2023-24 में जीडीपी का 5.8 फीसदी का घाटा हुआ है। सरकार का अनुमान है कि अगले साल घाटे में कमी आएगी। अब आपको बताते हैं कि सरकार को पैसा आता कहां से है। बजट के अनुसार सरकार को कुल मिले पैसों का 28 परसेंट उधार के रूप में आता है, जबकि 19 परसेंट इनकम टैक्स से आता है। केंद्रीय शुल्क का 5 परसेंट, कॉरपोरेशन टैक्स से 17 परसेंट, सीमा शुल्क से 4 परसेंट और जीएसटी और बाकी टैक्स से 18 परसेंट पैसा मिलता है। अब बताते हैं कि किस मंत्रालय को कितना बजट अलॉट हुआ है। रक्षा मंत्रालय को छह लाख बीस हजार करोड़ रुपए मिले। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय को दो लाख अठहत्तर हजार करोड़ रुपए मिले। रेल मंत्रालय को दो लाख पचपन हजार करोड़ रुपए मिले। उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय को दो लाख तेरह हजार करोड़ रुपए मिले। गृह मंत्रालय को दो लाख करोड़ रुपए से ज्यादा मिले। ग्रामीण विकास मंत्रालय को डेढ़ लाख करोड़ रुपए से ज्यादा, रसायन और उर्वरक मंत्रालय को डेढ़ लाख करोड़ रुपए से ज्यादा मिले। संचार मंत्रालय को सवा एक लाख करोड़ रुपए से ज्यादा, कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय को भी सवा एक लाख करोड़ रुपए से ज्यादा मिले हैं। इसके अलावा ग्रामीण इलाकों में रोजगार देने वाली स्कीम नरेगा को छियासी हजार करोड़ रुपए मिले हैं।
आयुष्मान भारत के लिए साढ़े सात हज़ार करोड़ रुपए आवंटित किए गए। मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देने वाली पीएलआई स्कीम को 6,200 करोड़ रुपए दिए। सेमीकंडक्टर के विकास के लिए 6,903 करोड़ रुपए, सोलर एनर्जी के लिए 8,500 करोड़ रुपए और नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन को 600 करोड़ रुपए मिले हैं।